भाई देखो लास्ट Scooty का मैं बीस हज़ार रुपये दूंगा।
बीस हज़ार बीस हज़ार नहीं होगा इसका लास्ट हम तीस हज़ार रुपये लेंगे।
अरे कंडीशन तो देख लो किस कंडीशन में है, इस पर कितना खर्चा करना पड़ेगा। तीस हज़ार बहुत ज़्यादा, तीस हज़ार तो नहीं हो पाएगा।
कंडीशन से क्या मतलब है? Honda का एक्टिवा है एक्टिवा का Resale Value ज़्यादा होता है।
अरे Resale Value ठीक है, मैं मान रहा हूँ Honda का एक्टिवा है भाई, लेकिन फिर भी कंडीशन इसमें खर्चा भी तो करना पड़ेगा लेने के बाद। बीस हज़ार लास्ट.
नहीं तीस हज़ार से कम नहीं होगा। Resale Value ज़्यादा है इसका इसलिए कम नहीं होगा।
Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, जब भी कोई पुरानी Bike, Car, Scooter या दूसरी कोई भी गाड़ी खरीदनी हो, बेचनी हो, तो एक चीज़ सबसे ज़्यादा कंफ्यूज करती है, वो है उस गाड़ी का Resale Value कितना होना चाहिए। कई बार पुरानी गाड़ी को खरीदने के बाद हमें ये फील होता है कि कहीं हमने ज़्यादा पैसे में तो नहीं खरीद लिया। कई बार ऐसा भी होता है कि पुरानी गाड़ी बेचने के बाद हमें लगता है कि कहीं हमने कम पैसे में तो नहीं बेच दिया। ऐसे में Resale Value का जो इंपॉर्टेंस है वो बहुत ज़्यादा है, जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि किस गाड़ी का Resale Value कितना होना चाहिए। मोस्टली लोग क्या करते हैं कि कई बार जो हमारे दोस्त रिश्तेदार है वो हमें सजेस्ट करते हैं कि आप दो हज़ार सोलह वाली Bike ले रहे हो ना, तो आप पैंतीस हज़ार से ज़्यादा मत लेना। कई बार लोग कहते हैं कि तुम Scooty बेचने वाले हो अपना, दो हज़ार बीस की Scooty है, साठ हज़ार से कम में तो बिल्कुल नहीं बेचना। जबकि ऐसे नहीं होता, Resale Value ऐसे डिसाइड नहीं होता। Resale Value बहुत सारे अलग अलग छोटे बड़े फैक्टर्स पर डिपेंड करता है कि किस साल की गाड़ी है, किस कंपनी की गाड़ी है, जो मॉडल है वो कौन सा है, किस कैटेगरी की गाड़ी है, कितना चल चुकी है, कंडीशन कैसा है, इन सब पे डिपेंड करता है। और Resale Value के बारे में आपको आगे इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूं। वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पे नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। अब फ्रेंड देखो, बेसिकली दो स्टेज है पुरानी गाड़ी को खरीदना हो या बेचना हो। तो देखो, पहला स्टेज तो है जो वो है Physical Inspection और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाला। सबसे पहले बिना गाड़ी को चेक किए, बिना गाड़ी के डॉक्यूमेंट्स को चेक किए आप सही Resale Value तो बिल्कुल डिसाइड कर ही नहीं पाओगे। तो उसके लिए बेस्ट क्या होता है कि आप गाड़ी को चेक करो, गाड़ी को चला के चेक करो, गाड़ी को खड़ी करके भी चेक करो। इसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया जहां पे मैंने आपको बताया था कि पुरानी Bike में किन किन चीजों को चेक करना चाहिए फिजिकली, कंडीशन के हिसाब से, और डॉक्यूमेंट्स कौन कौन सा चेक करना चाहिए। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा, उसके बारे में जानना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही सेम इसी तरह का वीडियो अगर आपको Scooter, Scooty या Car के बारे में चाहिए तो आप कॉमेंट करके बताएं, मैं उसके लिए अलग से वीडियो बना दूंगा। एक बार जैसे ही Physical Inspection हो जाता है, गाड़ी का कंडीशन आप अच्छे से चला वगैरह के देख लेते हो, डॉक्यूमेंट्स भी देख लेते हो, तो फिर बात आता है कि Resale Value कितना होना चाहिए। यही है स्टेज टू। अब इसके लिए मैं अपना जो मोबाइल है इसे उठा लेता हूं, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं, देखो एक ऐप है बहुत ही बेहतरीन, आरटीओ व्हीकल इंफॉर्मेशन, ठीक है। अब ये कोई जरूरी नहीं कि आप इसी ऐप को यूज करो, क्योंकि ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो बिल्कुल नहीं है। गूगल में आपको बहुत सारे वेबसाइट्स मिल जाएंगे, आप उन्हें यूज कर सकते हो, या फिर आपको ऐप स्टोर, प्ले स्टोर में भी बहुत सारे ऐप्स मिल जाएंगे Resale Value वाले, आप उससे भी यूज कर सकते हो। मैं इस ऐप के बारे में इसलिए रिकमेंड कर रहा हूं क्योंकि मैं इसे यूज करता हूं। इसमें जो इंटरफेस है बहुत ही आसान है और ये जो ऐप स्टोर, प्ले स्टोर दोनों में अवेलेबल है। तो देखो बेसिकली यहाँ पे आपको आना और आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है Resale Value, तो मैं यहाँ पे कर दूंगा। उसके बाद सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है कि जो गाड़ी आप खरीदने वाले हो उसका नंबर कौन सा है, तो आपको यहाँ पे जो भी नंबर है गाड़ी का वो डाल देना है। मैं एक नंबर यहाँ पे डाल देता हूँ, ओके, मैंने एक नंबर यहाँ पे डाल दिया है। अब उसके बाद पूछा जा रहा है कैटेगरी कौन सी है, कार, बाइक या फिर Scooter वगैरह है, बस, टैक्सी जो भी है। तो मैं यहाँ पे Scooter जो इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपसे पूछा जा रहा है कि व्हीकल का जो ब्रांड है वो किस ब्रांड की गाड़ी है, ठीक है। तो यहाँ पे ये Honda की, तो मैं Honda कर लेता हूँ। इस तरह से आप कर सकते हो। फिर मॉडल पूछा जा रहा है किस कौन सा मॉडल, आप देख सकते हो Honda के आपको बहुत सारे मॉडल दिखाई दे रहे हैं scooters के, तो मैं यहाँ पे एक्टिवा थ्री जी कर लेता हूँ। उसके बाद पूछा जा रहा है कि एयर कौन से साल की गाड़ी, यहाँ पर आप देख सकते हो दो हज़ार पंद्रह, सोलह और सत्रह ऑप्शन दिखाई दे रहा है, क्योंकि जिस मॉडल के बारे में आप चेक करने वाले हो वो मॉडल कब से शुरुआत हुआ और कब जाके वो मॉडल बंद हो गया, बनना कंपनी ने बनाना बंद कर दिया, उसका अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको साल दिखाई देंगे। तो मैं यहाँ पे दो हज़ार सोलह सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आ गया वेरियंट कौन सा है, तो यहाँ पे तो खैर एक सौ दस सीसी ही वेरियंट है, वैसे और भी अगर होगा एक सौ पचास सीसी, दो सौ सीसी, कौन सी गाड़ी आप डिपेंड कर रहे हो, सेलेक्ट कर रहे हो, तो वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो। मैंने यहाँ पे कर लिया है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि किलोमीटर कितना चला हुआ है। हालांकि ये बात भी बहुत हद तक सच है कि बहुत से लोग, खासकर two wheelers में तो होता ही है कि जो किलोमीटर है वो छुपा लेते हैं, किलोमीटर वो शो नहीं होता है, लेकिन फिर भी आप एज अ अगर आपको शो हो रहा है एग्जैक्ट पता तो आप वो डाल लो, या फिर अंदाजा करके आप डाल सकते हो कि कितनी पुरानी और कितनी चल चुकी है, या ऑनर कितना बोल रहा है उसके अकॉर्डिंग आप डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ साठ से सत्तर हज़ार किलोमीटर। अब फ्रेंड्स सारे इन्फॉर्मेशन को डालने के बाद इस ऐप के द्वारा ऑटोमेटिकली जो कैलकुलेट कर लिया जाएगा Resale Value कितना होना चाहिए। और यहाँ पे बेस्ट बात क्या है कि आपको चार ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं कि Scooter का कंडीशन कैसा है, जो Scooter आप लेने वाले हो, कार बाइक लेने वाले हो, उसका कंडीशन कैसा है, उसके अकॉर्डिंग आपको Resale Value यहाँ पे बताया जाता है। जैसे कि फेयर है, अच्छा है, ठीक है, तो वहां पर आप देख सकते हो कि अट्ठारह हज़ार अठहत्तर रुपये से लेकर बाईस हज़ार सात सौ पैंतीस रुपये इसके बीच में Resale Value होना चाहिए, वो बेस्ट रहेगा। अगर गुड है, ठीक ठाक कंडीशन में ठीक है वहां पर, तो बाईस हज़ार एक सौ बावन रुपए से लेकर सत्ताईस हज़ार छियासी रुपए आपको दिखाई दे रहा है। अगर वेरी गुड आपने चेक किया, कंडीशन वगैरह बेहतर है, बाकी का जो माइलेज वगैरह आपने चेक किया या फिर आपने स्पीड वगैरह को चेक किया वो आपको बेहतर मिला, तो यहां से आप देख सकते हो कि Resale Value किस रेंज में जाना चाहिए, पच्चीस हज़ार नौ सौ पचपन से लेकर इकतीस हज़ार एक सौ साठ रुपए। और एक्सेलेंट है, यानी कि सब कुछ दिखने वाइज भी ठीक है, लुक वगैरह भी ठीक है, स्क्रैचेस नहीं है और सारा फंक्शन सही से काम कर रहा है, आपको परफॉर्मेंस वगैरह बेहतर देखने को मिला, तो यहाँ पर अगर एक्सेलेंट के कैटेगरी में ये सेम Scooter, तो आप देख सकते हो कि उनतीस हज़ार सात सौ सात रुपए से लेकर चौंतीस हज़ार एक सौ अट्ठारह रुपए। तो आप देखो कि अट्ठारह हज़ार रुपए से लेकर चौंतीस हज़ार रुपए का ये रेंज आपको मालूम चला है इस ऐप के हेल्प से, ये Resale Value होता है। इसलिए आपको ये भी समझना जरूरी है कि कंडीशन बहुत ज़्यादा मैटर करता है। ऐसा नहीं कि आप खरीदने गए, उसने कहा तीस हज़ार, आपने कहा पच्चीस हज़ार, बात डील हो गया अट्ठाईस हज़ार में आपने खरीद लिया, ऐसे नहीं है। कंडीशन आप देखो, चला के देखो, Physical Inspection करो और यहाँ इस ऐप से भी चेक कर लो कि किस रेंज में आता है, उसके अकॉर्डिंग अगर आप डील करोगे तो चांसेस है कि आपको एक बेहतर डील मिलेगा। तो फ्रेंड्स जो लोग एक्सपर्ट होते हैं उन्हें तो बहुत अच्छे से पता होता है कि कितना Resale Value होना चाहिए, लेकिन जो लोग नए नए होते हैं, पहली बार सेकंड बार अपने बाइक या Scooter को बेच रहे या खरीद रहे, तो उनमें कंफ्यूजन ज़्यादा होता है। तो I am sure इस ऐप की हेल्प से आपको जरूर मदद मिलने वाला है। इस ऐप के अलावा और भी बहुत सारे ऐप्स है, चाहो तो आप उन्हें भी यूज़ कर सकते हो, एटलीस्ट Resale Value के बारे में आपको पता चल जाएगा। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.
Good bye.